ए आतीत सुनले जरा मेरी बात को ध्यान से तुझसे मुझसे तू है तुझसे मैं नहीं तेरी ये जिन्दगी तो मेरे एक सांसों कम होता आज है जिस पल जिस वक्त मैं अपना इरादा बदल दिया गारी घर बंगला तो सब बेकार ही बेकार है ये सुन्दर सा शरीर तेरे किस काम का है मैं हूँ तो तू अन्मोल है मैं नहीं तो तेरा कोई मोल नहीं मैं नहीं तो तेरा कोई मोल नहीं एय आतित मत कर घमंड अपने आप पर मत कर घमंड अपने आप पर मुझसे तू है तुझसे मैं नहीं मैं तो एक हावा का जोका जैसा है जिस वक्त जिस समय मेरा मन क्या जिस अध्यर मुड़ने का उधर मैं मुड़ जाओंगा मैं अपना इरादा बदल दिया तो तू कुछ कर नहीं पाएगा मैं सारे भारत बासियों को सलाम करती हूँ और मेरे जितने देश के जवान भाई बहने मैं सभी को सलाम करती हूँ और ममी सरीता किचन के तरफ से मेरे जितने बॉर्डर पर भाई बहन है मैं सभी को सलाम करती हूं और क्या मैं बोलूं मेरे देश के जितने सैनिक भाई बहन है वो सब को सब देश के आनबान और सान है मैं सभी को सलाम करती हूं और हम लोग अपने असल हीरो को नहीं भूलना चाहिए क्योंकि सनिक भाई भायन ही मेरे असल हीरो है उनसे ही हम लोग सब सुरक्षित हैं और अगर नहीं हम लोग को साथ रहेंगे तो हम लोग ऐसे सुरक्षित रह सकते इसलिए हम लोग को हमेशा अपने सनिक भाई भायन को ध बॉर्डर पर जितने हैं सब स्रक्षित रहें। और हम लोगो देश का रख्षा करते रहें। क्योंकि हम लोग तो अपने घरों में कंबल के नीचे आराम से बैचे रहते देख pretend जितने हैं बॉर्डर पर जो रहा रहें। और हों लोग को बारे में जर्ा सुचिए कि उन लोग कैसे अपकर निदिन देखते ना रात नदीन ने फ़र क्योंकि इतने सर्दी में हम लोगने कंभल के नीचे राते हैं उन लोग को अम्लोग तिन रथे सोते हैे रोफ रात दीन वह लोगो सेवा में लगे रहाते हैं ऐसे थीरो कि फिर से एक बार सलाम है और आप लोग भी हुए लोग असली हीडों के लिए हमेशा प्रात्ना करते रहे जितने कि देशबासियों हैं कि मेरे जितने भाई बैण हैं वो सब अच्छे से रहें और हम लोग भी हमेशा दौबाह करते रहें जै हिंद जै भारत देखिए दोस्तों इन्सान को जब तक सास है तब तक आस है इंसान को जितना भी तवियत खराब होता है इंसान को अगर 20T पर रख दिया जाता है उसे तो लोग पूछता आसे तो चल रहा है ना उसका सहाथ सब्रावी है न कि जितना हा इंसान जाइसा भी रहे लेकिन अग نے सरीर में और हड भी बच्चा है आगर सांस है इसी लिए इंसान को सोचना चाहिए पहुचा देता है जल्दी लेके चलो जल्दी लेके चलो अब इसका यह तो मर गया है इसलिए इन्सान को सचना चाहिए घमणडर नहीं करना चाहिए कभी वी कि sambuleं मेरा है सब मेरे सान्सों का है यह सासा है लोटल कुछ भीहनि नहीं सास निकला थातो घर uso निकाल देखे वी घर से लिए ही तो साफ है तो शामत बोलते हैं यता साफ पता कोने मेरा यह ऊह घर में डरा कारी कारी कर्बेस यह दया और मे Fernando क्कहिए लेकिन रहे हुचकर कई घुमता है दूइया कार्ता काफ ही नहीं है उसक्रह दर्द करता को जाता है यह झालता है लेकिन जब इनसान प्राण निकलता है इससे लिए। कि इसे चुटकुला बो लें कब मेरा मान में आया तो मैं भोल को बोली दें उख़ी ए पर दु시는 और एक हर इंसान को जिन्दगी में घटना घटेगा ही जो जनम लिया है उसको जना ही है को बख्त से पहले देखिए दोस्तों बूलना नहीं चाहिए पहले का लोग 100 साल जीते थे कोई 110 साल से उपर ही जीते थे लेकिन जैसे जैसे इंसान को घमंड बढ़ते गया हर चिर का है देखिए दोस्तों जैसे पहले सो साल जीता था कोई 110 साल जीता था अभी क्या है कि 80 साल हुआ 80-60 साल हुआ 60-50-50-40 ऐसे अब हो रहा है क्योंकि हम लोग अपने आपर इतना ने घमंड करने लागा कि हम लोग का साथ सभी साथ चुरने लगा कि नहीं अब ऐसे शरीर में हम बताइए दोस्तों आप लोग एक वर सोच कर देखिये कितने जवान लोग चले जाते हैं, अच्छे लोग चले जाते हैं, क्या है गलती कितना सुंधर इंसान रहता है देखने में तुरहंत क्यों कि वह हर इंसान दौा करता है कि भगवान उसको सांस लटा दो, उसका सांस होता जने हैं आप लोग सोचिए समझ अधे और मेरा बात को बुरा लगा होगा तो मैं फिर से बात सवरी बोलती हूँ बार-बार कहती हूं और आप लोग कमेंट कीजिएं कि मेरा बात कैसा लगा और लाइक, सस्क्राइब कीजिए और फिर शे बोल रहे हैं कि मेरे असल हिरो को मत भुलिए और जितने बॉर्डर पर मेरे भाई बहन हैं तो सब के लिए दुआ कीजिए भगवान से प्रात्ना कीजिए इस वर से प्रात्ना कीजिए इस वर जितने मेरे भाई बहन हैं सब को अच्छा से र जिसका पती हो भाई हो बेहन हो सब को आसरा आता है कि घर अच्छे से लोट करा है हर इंसान को उनको लिए प्रात्ना करना चाहिए अच्छ जनवरी के प्लक्ष पर मैं फिर से एक बारत जितने मेरे बिये से भाई बहने और जितने मेरे साइनिक भाई बहने मैं सभी को सलाम करती हूँ जय हिंद जय भारत ए मेरे बतने के लोगो जरा आंके में भरे लो पानी जो सही दे हुए है उनको जरा यादि करो कुरी वानी जरा यादि करो कुरी वानी